iOTA Classes.
Hello dear students, तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल iOTA Classes में। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग जो है Arithmetic Progression वो कवर करने वाले हैं, जो कि चैप्टर नंबर 5 है हमारा आ, Class 10 का RS Aggarwal का। आइए उसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं। और मैं आपको बता दूं कि हर एक चैप्टर, हर एक क्वेश्चन, हर एक एग्जाम्पल, हर एक Exercise Class 10 का, ना ही कि सिर्फ मैथ्स, इवन की फिजिक्स भी डला हुआ है। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पर आपको हर एक चीज़ों का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां से आप कवर चीज़ें कवर कर सकते हो। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में कह रहा है, क्या कह रहे हैं भाई कि show that each of the progression given below is an AP. हमें बताना है कि जितने भी जो प्रोग्रेशन दिए गए हैं ये सारे एपी। अरे प्रोग्रेशन क्या होता है, मैंने अपने इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया है। अगर इस चैप्टर को करने के लिए आपने इसका इंट्रोडक्शन नहीं देखा तो यार बहुत गलत किया। तो सबसे पहले जाके आप इंट्रोडक्शन वीडियो देखो, सबसे पहला काम इंट्रोडक्शन वीडियो देखो आप जाके, ठीक है ना। बोला find the first term, common difference and next term. तो हमें फर्स्ट टर्म निकालना है, कॉमन डिफरेंस निकालना है और नेक्स्ट टर्म निकालना है। बहुत ही इजी है, घटिया क्वेश्चन है भाई, बहुत ही इजी। तो देखो नंबर 1 को सॉल्व करता हूँ। नंबर 1, तो द गिवन प्रोग्रेशन इज, क्या दिया हुआ मुझे, नाइन पंद्रह नाइन पंद्रह इक्कीस सत्ताईस एंड सो ऑन, ठीक है। चलिए, तो हेयर हमें मालूम है कि कोई भी प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन क्या होता है मेरे भाई, जिसका एंड टर्म निकाल सकते हैं उसको कहते हैं प्रोग्रेशन। नहीं तो जाके आप वीडियो देखो, प्ले प्लेलिस्ट में डाला हुआ है पहला वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देख लोगे तो काम बन जाएगा। तो बोला कि द गिवन प्रोग्रेशन इज इतना, ये हमारा एपी में है कि नहीं है वो हमें पता करना है। तो एपी में होने के लिए क्या होता है, हमें मालूम है कि सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करेंगे, फिर थर्ड टर्म को सेकंड टर्म से, फिर देखेंगे कि क्या कांस्टेंट हमारा सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखो तो सेकेंड टर्म हमारा क्या है 15, तो 15 minus nine is equal to 21 minus 15, ठीक है, is equal to twenty seven minus twenty one is equal to, देखो तो कितना आ रहा है, तुम खुद देखो, 15 में से 9 माइनस करोगे तो क्या आएगा, 6 आएगा, बिल्कुल सही है। अच्छा 21 में से 15 माइनस करोगे तो भी 6 आएगा, ठीक है, 27 में से 21 माइनस करोगे तो भी 6 आएगा, तो इज इक्वल टू 6, ये 6 आ रहा है, जो कि कांस्टेंट है हमारा, विच इज कांस्टेंट, जो कि कांस्टेंट है, 6 सब में आ रहा है, ठीक है ना। तो आपको बस ये लिख देना है कि here here each term each term differ differ from its preceding term by 6। इसका हर एक टर्म अपने पिछले वाले टर्म से कितना से डिफर है, 6 से डिफर है। तो देयरफॉर, देयरफॉर, फिर देयरफॉर का साइन देता हूँ, अच्छा रहेगा। Therefore the given progression is in AP, इसलिए जो हमारा गिवन प्रोग्रेशन है वो एपी में है। बस में आ गए ना। अब हमें बोला गया कि अगर एपी में है तो इसका फर्स्ट टर्म बताइए, कॉमन डिफरेंस बताइए। तो फर्स्ट टर्म जो है हमारा, फर्स्ट टर्म को हम अपन ए से डिनोट करते हैं। तो फर्स्ट टर्म क्या हो गया हमारा, फर्स्ट टर्म 9 हो गया, 9। कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस जिसको डी से डिनोट करते हैं वो कितना हो गया हमारा, तो 15 माइनस 9 बोले तो 6 हो गया हमारा। और आगे क्या बोला कि नेक्स्ट टर्म, नेक्स्ट टर्म बताइए। तो 20, देखो first term, second term, third term, fourth term, यानी कि फिफ्थ टर्म हमें निकालना है। तो फिफ्थ टर्म इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, fifth term is equal to हो जाएगा हमारा 27 और प्लस 6 हो जाएगा, क्योंकि 6 से डिफर कर रहा है तो प्लस 6 हो जाएगा, यानी कि ये आ गया हमारा कितना, सत्ताईस तैंतीस, तो 33, ये आ गया हमारा पहला का आंसर। ऐसे ही सारा निकलेगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, सारा ऐसे ही निकालना है। तो दूसरा देख लो, दूसरे में कह रहा है क्या कि ये है 11 द गिवन, ये सब बात आप लिख लेना यार, है ना। एक तो मैंने बता दिया, अब बाकी लिख लेना। तो मैं अब आपको जो है थोड़ा सा शॉर्ट में लेके चलता हूँ। तो चलो देखो 11 6 1 माइनस 4, तो देखो तो हेयर यहाँ क्या हो रहा है कि 6 माइनस 11, 6 माइनस 11 इज इक्वल टू कितना होगा हमारा, 1 माइनस 6, 1 माइनस 6 इज इक्वल टू माइनस 4 माइनस 1। देखिए कि क्या बिल्कुल ये जो है सबका कांस्टेंट आ रहा है नहीं आ रहा है। तो 6 माइनस 11 करेंगे तो माइनस 5 आएगा, ठीक है। फिर 1 माइनस 6 करेंगे तो माइनस 5 आएगा, और माइनस 4 माइनस 4 एंड माइनस 1 करेंगे तो माइनस 5 आएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा, तो ये हो गया आपका जो कि हमारा कांस्टेंट आ रहा था, which is, which is constant, जो कि कांस्टेंट है हमारा। तो फिर से बात लिख देना कि here, here each term differ from preceding term by minus five, ये सब बात तो लिख सकते हो यार आप। आइए अब आगे चलते हैं। तो हेयर अब कम ये फर्स्ट टर्म देखो, फर्स्ट टर्म को ए से डिनोट करते हैं तो मैं ए लिख रहा हूँ, ए इज इक्वल टू हमारा क्या हो गया, इलेवन हो गया। कॉमन डिफरेंस को डी से डिनोट करते हैं, स्मॉल डी से, तो डी इज इक्वल टू कितना हो गया हमारा, माइनस फाइव आ रहा है, जो कांस्टेंट टर्म होता है वही माइनस डी होता है, माइनस फाइव। और जो हम लोग फिफ्थ टर्म निकालेंगे, फिफ्थ टर्म क्योंकि ये one two three four, four term तो दिया है, फिफ्थ टर्म निकालोगे तो minus four and minus five तो माइनस नाइन हो जाएगा। तो फिफ्थ टर्म आ गया हमारा माइनस नाइन, माइनस नाइन। तो ये हो गया हमारा नंबर टू। आइए नंबर थ्री करते हैं। लैंग्वेज भाई आप अपने से लिख लेना, लैंग्वेज तो कर ही सकते हो अपने से। चलिए आइए नंबर थ्री देखिए, थ्री करें तो थ्री में क्या है हमारा, यही है माइनस वन बाई वन, उसके फिर क्या है माइनस फाइव बाई सिक्स, फिर क्या है हमारा माइनस टू बाई थ्री, और फिर क्या है हमारा माइनस वन बाई टू। यही हमारा गिवन प्रोग्रेशन है, ठीक है। आइए देखिए इसमें भी देखो तो हेयर जरा देखिए तो second term minus first term करते हैं तो माइनस फाइव अपॉन सिक्स, ठीक, और माइनस, और इसके बाद फिर माइनस वन है, माइनस वन, समझो इस बात को। Second term minus first term करते हैं तो सेकेंड टर्म अब माइनस अब first term, first term already मैं माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो मैं यहाँ पर अब प्लस कर देता हूँ, तो समझ जाओ कि ये प्लस क्यों हुआ, प्लस जगह कम है ना हमारे पास में, तो इसलिए मैं कर रहा हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद ये माइनस ये करेंगे, यानी कि is equal to minus two by three, और यहाँ क्या हो गया हमारा माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस फाइव बाई सिक्स, ठीक है। फिर is equal to minus one by two, ठीक है, minus one by two minus minus plus तो plus two by three is equal to, देखो तो सबका वैल्यू कांस्टेंट आ रहा ही नहीं आ रहा है। चलो आओ, तो जब इन दोनों को मैं प्लस करूंगा तो तुम खुद फ्रैक्शन का जरूर घटाया यार, तो यहाँ का छः और छः में से पाँच जाने के वन बाई सिक्स आ रहा है, जो हमारा कांस्टेंट टर्म आ रहा है वन बाई सिक्स। यहाँ देखो यहाँ पर वन बाई सिक्स आता नहीं आता है, इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा छः, तो यहाँ हो जाएगा आपका कि माइनस चार और यहाँ हो जाएगा पाँच, तो माइनस चार में से पाँच जाएगा तो देखिए, वन, वन बाई सिक्स यहाँ भी आ रहा है, ठीक। अब यहाँ देखो इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो छः आएगा, <clears throat> छः आएगा तो ये हो गया तुम्हारा कितना, तीन दूनी छः, तो ये माइनस तीन और यहाँ के तो, तो यहाँ हो गया चार, तो माइनस तीन और प्लस चार यानी कि वन, वन बाई सिक्स यहाँ भी आ रहा है, तो हर जगह वन बाई सिक्स ही आ रहा है हमारा, ठीक है ना, जो कि हमारा कांस्टेंट है, is equal to constant, constant हो गया हमारा, तो ये कांस्टेंट हो गया हमारा, तो देयरफॉर लिखना कि therefore this progression is in AP, therefore this progression is in A P, ये हमारा एपी में है, ठीक है। अच्छा आइए अब आगे चलते हैं, अगर एपी में है तो अब हमें निकालने के लिए कहा गया फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म क्या हो गया मेरा भाई, minus one. Common difference, common difference को स्मॉल डी से डिनोट करते हैं, तो कॉमन डिफरेंस कितना हो गया, वन बाई सिक्स आ रहा है, तो ये हो गया वन बाई सिक्स। और उसके बाद <clears throat> फिफ्थ टर्म मुझे कहा गया था, तो फिफ्थ टर्म, क्योंकि देखो ये first term, second term, third term, fourth term, उसके बाद वाला फिफ्थ टर्म ही होगा ना, तो फिफ्थ टर्म निकालेंगे तो इसमें वन बाई सिक्स ऐड कर दो, तो देखो तो माइनस वन बाई टू और प्लस वन बाई सिक्स, या यहीं पे करता हूँ, minus one by two plus one by six add कर दो। ऐड करोगे तो दोनों का एलसीएम आएगा सिक्स, एलसीएम सिक्स आएगा। चलो तो टू थ्री या सिक्स, तो थ्री माइनस थ्री और यहाँ सिक्स हो जाए तो प्लस वन, यानी कि फाइनली जो रिजल्ट आएगा हमारा फिफ्थ टर्म का वो ये आएगा कि minus minus two upon minus two upon six. और काटोगे तो कुछ कट के आएगा, कट के क्या आएगा हमारा टू, टू से कटे टू वन टू, टू से टू, यानी कि माइनस वन बाई थ्री, तो यही आएगा हमारा फिफ्थ टर्म, ये हो गया हमारा fifth term minus one by three, ये हमारा क्या आ गया, फिफ्थ टर्म आ गया। बात समझ में आ गई, क्लियर हो रहा है। चलिए ये तो था नंबर तीन, आइए अब नंबर चार हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। नंबर चार, अब देखो यहां पर क्या है मेरे भाई कि रूट टू है, रूट एट है और रूट एटीन है, ठीक, एंड रूट थर्टी टू है एंड शो ऑन। चलिए आइए, तो यहां देखो तो second term here, here root eight minus root two, minus root two, ठीक। देखो रूट एट को या तो फिर एक काम करो, पहले इसको आप अरेंज करके अच्छे से लिख लो, रूट टू को रूट टू रहने दो, ठीक है। यहाँ देखो रूट टू को रूट टू रहने दिया, रूट एट को अपन लिख सकते हैं two root two, two root two का वैल्यू रूट एट होता है। अब रूट एटीन, एटीन है मेरे भाई, रूट एटीन है तो एटीन को तोड़ो थ्री से, थ्री छक्के अठारह, फिर थ्री से थ्री टू सिक्स, यानी कि ये हो जाएगा हमारा थ्री रूट टू, यहाँ पर टू रूट टू होगा मेरे भाई, टू रूट टू, यहाँ हो जाएगा थ्री रूट टू, ठीक। अब बत्तीस, बत्तीस होता है हमारा दो चार आठ सोलह बत्तीस, यानी कि पांच बार दो होगा, पांच बार दो में से दो चार दो का एक पेयर बन जाएगा, यानी कि चार बाय रूट टू, चार रूट टू हो जाएगा, four root two and so on, ठीक है। इसको अपन ने सही तरीके से लिख दिया। अब देखो हेयर क्या हो गया हमारा, two root two minus root two, फिर is equal to three root two, three क्या हो गया मुझे यार, three root two minus two root two is equal to four root two minus minus three root two, नीचे लिखता हूँ three root two is equal to constant आएगा माइनस थ्री रूट टू।
is equal to constant आएगा। क्या कांस्टेंट आएगा तुम पूछो तो टू रूट टू में से एक रूट टू चला जाएगा, तो चलिए बचेगा सिर्फ हमारा रूट टू, तो हर जगह रूट टू ही आएगा। यकीन नहीं है, चेक कर लो, चेक कर लो मेरे भाई। चलो मैं इसको थोड़ा सा और इधर से लिखता हूँ यार कि देखो ये हो गया हमारा two root two minus root two, फिर three root two minus root two root two, फिर four root two minus four root two minus three root two, three root two is equal to root two आएगा जो कि कांस्टेंट हो गया। ठीक है, तो चलिए ये कांस्टेंट हो गया हमारा। तो फिर लिख देना कि therefore this progression is in AP, ये बात लिख देना कि this progression is in AP, ये हमारा एपी में होगा। बस समझ आ रही है। अच्छा अब आगे देखो, एपी में होगा तो ए इज इक्वल टू क्या आ गया हमारा, रूट टू आ गया। अरे भाई हर जगह रूट टू ही आएगा, टू रूट टू में से रूट टू माइनस होगा तो वन रूट टू होगा, थ्री रूट टू में से टू रूट टू माइनस होगा तो फिर वन रूट टू होगा, फोर रूट टू में से थ्री रूट टू माइनस होगा तो फिर भी हमारा रूट टू ही बचेगा। ठीक है ना, तो ए हो गया हमारा रूट टू, कांस्टेंट यानी कि कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस हमारा हो गया, ये भी रूट टू ही हो गया, कॉमन डिफरेंस भी रूट टू हो गया। अच्छा उसके बाद और आ जाओ, हमें निकालना था फिफ्थ टर्म, तो फिफ्थ टर्म तो देखो तो four root two, four root two के बाद क्या आएगा हमारा, फाइव रूट टू आ जाएगा, तो फाइव रूट टू आ गया कांस्टेंट टर्म, यानी कि फोर रूट टू और प्लस रूट टू यानी कि फाइव रूट टू। अब फाइव रूट टू का वैल्यू क्या होगा, ये भी बात है, फाइव रूट टू का वैल्यू क्या होगा, तो फाइव जब हमारा अंदर में जाएगा तो स्क्वायर में जाएगा, फाइव का स्क्वायर होगा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव इंटू टू करेंगे यानी कि फिफ्टी हो जाएगा, यानी कि इसका जो वैल्यू आएगा, ये इसको जो अगर मैं फाइव फाइव को ना अंदर भेज दूंगा तो इसका जो वैल्यू आएगा रूट फिफ्टी आएगा। यकीन नहीं है तो कर लो यार। फाइव जब हमारा अंदर में जाएगा तो स्क्वायर में जाएगा, तो फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव अंदर में टू ऑलरेडी बैठा हुआ, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टू यानी कि फिफ्टी हो जाएगा, तो फिफ्टी रूट टू आ जाएगा। तो हो सकता है कि आपकी बुक में चाहे ये आंसर दिया हो चाहे ये आंसर दिया हो, कोई भी दिया हो, बात एक ही है। तो ये तो हो गया हमारा फोर, बचा फाइव। फाइव कहाँ करूँ, फाइव के लिए जगह बहुत कम है हमारे पास में, तो चलो मैं फाइव यहाँ करता हूँ, नंबर फाइव यहाँ कर देता हूँ। चलिए नंबर फाइव में अगर हम देखें तो हमें जो दिया हुआ है twenty root twenty root twenty root forty five root root कितना है उसके बाद मेरे भाई अस्सी, फिर है रूट एक सौ पच्चीस। ट्वेंटी का देखो, ट्वेंटी का वैल्यू क्या होगा, रूट ट्वेंटी का अगर हम निकालेंगे तो टू से करेंगे तो टेन, फिर टू से करेंगे तो फाइव आएगा, यानी कि टू टू रूट फाइव आएगा। टू रूट फाइव हमारा ट्वेंटी हो जाएगा, रूट ट्वेंटी। चलिए आइए रूट फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव को करेंगे तो तुम खुद सोचो कि फोर्टी फाइव को अपन अगर थ्री से डिवाइड करते हैं तो पंद्रह तीन पैंतालीस, तो थ्री से डिवाइड करते तो पंद्रह आया, फिर थ्री से डिवाइड करोगे तो फिर क्या आ जाएगा आपका पाँच आएगा, यानी कि थ्री रूट फाइव आ जाएगा। इसका वैल्यू हो गया थ्री रूट फाइव। इसका निकालोगे रूट एट्टी का तो फोर रूट फाइव आएगा, फोर रूट फाइव, सोलह पंचे अस्सी, बिल्कुल ये आएगा फोर रूट फाइव। इसका निकालोगे तो फाइव रूट फाइव, फाइव का स्क्वायर होता है twenty five, twenty five into five one twenty five, तो वन ट्वेंटी फाइव बिल्कुल सही है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ देखिए कि second term minus first term करता हूँ, यानी कि three root five is equal to two root five is equal to sorry three root five minus two root five is equal to four root five minus three root five is equal to five root five minus four root five. बस समझ में आ गई, जो कि सब हमारा कांस्टेंट आएगा। तुम खुद देखो ना कि थ्री रूट फाइव में से टू रूट फाइव चला जाएगा तो बचेगा सिर्फ रूट फाइव, फिर उसके बाद फोर रूट फाइव में से थ्री रूट फाइव चला जाएगा तो बचेगा फिर root five, five root five में से फोर रूट फाइव चला जाएगा तो बचेगा सिर्फ रूट फाइव, यानी कि रूट फाइव हमारा आ रहा है। अब यहाँ से हम लोग विच इज कांस्टेंट, ये हमारा कांस्टेंट हो गया, जो कि कांस्टेंट हो गया। अच्छा जब ये कांस्टेंट हो गया तो अब लिख देना कि this progression is in AP, ठीक है। अब मैं इसका फर्स्ट टर्म लिखता हूँ, तो फर्स्ट टर्म इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए से ए का मतलब था फर्स्ट टर्म, ए का मतलब क्या फर्स्ट, फर्स्ट टर्म हो गया हमारा root root twenty, first term हो गया। सेकंड टर्म यानी कि common difference, second term common difference क्या आ रहा है हमारा, रूट फाइव आ रहा है, तो ये हो गया root five. Fifth term, fifth term अगर बता मालूम चले तो क्या होगा भाई, तो फाइव रूट फाइव आ रहा है, इसके बाद और रूट फाइव जोड़ देंगे, यानी कि फाइव रूट फाइव अब प्लस रूट फाइव हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा हमारा सिक्स रूट फाइव। क्या हो जाएगा, सिक्स रूट फाइव हो जाएगा, तो this is equal to six root five हो गया। बात समझ में आ रही है। और सिक्स रूट फाइव को अंदर लेके जाएंगे तो सिक्स का अंदर जाएगा तो सिक्स का स्क्वायर होता है छत्तीस, और छत्तीस पंच से तो thirty six, thirty six into five करो तो छः पाँच तीस, एक सौ अस्सी होता है आई होप सो, तो छः पंच तीस के जीरो हाथ में तीन और छः तीन अठारह, छः पाँच से पंद्रह तीन अठारह, बिल्कुल। तो ये हो जाएगा हमारा रूट अंडर वन एट्टी। तो ये आया हमारा नेक्स्ट टर्म। तो यही निकालने के लिए कहा गया था, जो कि मैंने निकाल दिया पांचों में। चलो मैं हट जाता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो यही था डियर स्टूडेंट्स, हमारा जो है कहानी क्वेश्चन नंबर वन का। ये हम लोग जो क्वेश्चन नंबर टू करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लग रहा है हमारा वीडियो कमेंट सेक्शन में जो बताया, अच्छा लग रहा है डियर स्टूडेंट्स तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, एकदम कर दो आज से। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।